वालकम बैक टो आर यूटीब चानल मैं पूजा डिलो CRSE University का B.A.D. सेकंड येर का थर्ड पेपर Creative and Inclusive School क्या आज important questions आप लोगों को प्रोवाइड करवाई जए हैं जो कि आप ले सकते हैं नीचे दिये गए नमबर पर चैनल पर नए आए हैं सस्क्राइब कर दीजे शेयर कर दीजे और लाइक जरूर कीजेगा वीडियो का अगर यूद्सूल लगे तो कोशन पेपर की बात करते हैं अप्रेल दो हजार 22 की जो रियेपियर एक्जाम हुए थे फर्स्ट फ्रंट पेज हमें नहीं मिला है यह आपके छोटे कोशन है जो आपको करने हैं कमपल्सरी स्कूल अवेरनेस फोर एड्रेसिं लर्निंग डिफिकल्टी इस इन एन इंक्लूजिव स्कूल रोल ओफ स्पेशल एजुकेटर इन एन इंक्लूजिव यह आपके छोटे कोशन आये थे बहु विकलांग था यानि मल्टी डिसेबिलेटी आपका इसमें पूछा गया है विकलांग बच्चों के संदर्ब में RTE दीनियम 2009 के मुकी विशेशता हैं बताईए यह आपके चार छोटे कोशन थे ठीक है युनिट फर्स्ट की बात करें तो युनिट फर्स्ट में हमेशा आपका जो important कोशन रहता है वो है explain the concept of inclusive education discuss the principle of inclusive education आपका inclusive education का principle, concept, importance बहुत ज़्यादा ज़रूरी है needs भी इसकी आपको याद करनी है then हम इसकी इसी unit में third question की बात करें explain the characteristic of visual impact children what educational program would you suggest for the visual impact child यहाँ पर visual की जगह आपको hearing भी पूछा जा सकता है means यह तो है द्रश्टी बात याबालक के लिए और इसकी जगह आपसे जिसको सुनाई नहीं देता है उसका भी आपसे पूछा जा सकता है या फिर mental आपसे पूछा जा सकता है तीनों में से कोई एक आपको यहाँ पर मिलेगा notes आपको चाहिए तो दिये गए number पर आप contact कीजिए whatsapp के उपर message कीजिए आपको notes प्रोवाइड करवा दिये जाएंगे Hindi medium में और साथ के साथ आपको important question भी दिये जाएंगे जो की paid है आप लोगों के unit second की बात करें तो describe in detail the main feature of RCI Act 1992 in term of inclusive education तो आपके RCI, CRCS, DDRCS और NGO यह important हैं इसके अंदर बात करें हम हमारी fourth, third unit की तो third unit में आपका जो question बनता है और जो important question है आपका वो है explain the concept of inclusive school in term of awareness and positive attitude towards disabled among teachers and parents means आपका एक नहीं question आपका disabled student के अपर आएगा जिसके अंदर teacher parents की भूमी का पुछी जाएगी या फिर parents और school की भूमी का पुछी जाएगी वहाँ पर आपसे तो आपको वो बतानी होगी जैसा कि नीचे दिया गया है describe the learning style of children with special needs in an inclusive school special needs वाले जो बच्चे हैं उनके लिए क्या जरूरत होती है समावेशी स्कूल में क्या विशिष्ट आवशक्ता है उन्हें दी जाती है ये सब आपको पढ़ना है unit 4 की बात करें तो unit 4 में 2022 में ICT आया था और इस बार chances जादा है कि आपका ICT यहाँ पर शायद में भी नहीं आए क्योंकि दूसरा इसमें important है आपका role of parents and teachers in developing positive relationship between school and home ये कुछ से as it is आप लोगों का आता है 9 वाला और कई सालों से आ रहा है तो आपको अच्छे से अपनी तयारी करनी है all the very best do like, share and subscribe my channel have a great day, take care